नमस्कार, आप देख रहे हैं kashish news. मैं हूं आपके साथ रुचिका राज। अगर एक लड़की दूसरी लड़की से प्यार करने लगे और प्यार इतना बढ़ जाए कि दोनों एक दूसरे की होने का सोच ले, तो आप क्या कहेंगे? वैसे तो हमारे समाज में समलैंगिक रिश्तों को बहुत ही हीन दृष्टि से देखा जाता है, लेकिन सरकार ने इस रिश्ते को भी एक नाम दिया है, एक कानून बनाया है और समाज में जैसे आम रिश्ते को दर्जा मिलता है, इज्जत से लोग देखते हैं, वैसे ही समलैंगिक रिश्तों को भी इज्जत से रहने की बात कही है और लोग उनको भी इज्जत दें, उसकी बात सरकार की तरफ से की गई है। लेकिन क्या आज भी हमारे समाज में समलैंगिक रिश्तों को अपनाया जाता है? ये एक बड़ा सवाल खड़ा होता है। वो इसलिए क्योंकि आज भी जब कोई समलैंगिक एक दूसरे, दूसरे के होना चाहते हैं तो परिवार वाले ही सबसे पहले उसके खिलाफ आवाज़ उठाते हैं। और एक ऐसा ही मामला पटना में देखने को मिला है। दरअसल राजधानी के पटना में एक लड़की दूसरी लड़की से इतना प्यार करने लगी, इस कदर प्यार करने लगी कि दोनों एक दूसरे से शादी करने की ठान ली, लेकिन उनके परिवार वाले इसके खिलाफ नजर आ रहे थे। इस खबर को हम आपको विस्तार से बताएंगे कि कैसे दोनों की मुलाकात हुई, प्यार इस कदर कैसे इतना बढ़ गया और फिर परिवार वाले ने कौन सा कदम उठाया। दरअसल बताएं कि एक कॉमन फ्रेंड के जरिए दोनों लड़कियों की मुलाकात हुई थी। दोनों लड़कियों की मुलाकात के बाद दोनों बातें करने लगी। बातें इतनी गहरी हो गई कि दोनों एक दूसरे के होने की ठान ली और इसके लिए परिवार को जब कहा तो परिवार वाले नहीं माने और इसीलिए दोनों घर से भाग भी गई। दरअसल खबर ये सामने आ रही थी कि एक मॉल में दोनों गई थी और वहां से फिर दोनों गायब हो गए, जिसके बाद परिवार वाले एक दूसरे के ही ऊपर आरोप लगाते हुए नजर आ रहे थे। बता दें कि एक लड़की का नाम तनिष्क श्री है जो कि 19 साल की है, दानापुर की रहने वाली है। दूसरी लड़की का नाम श्रेया घोष है जो कि 22 साल की है और पटना में पाटलिपुत्रा थाना इलाके की रहने वाली है। पाटलिपुत्रा के थानेदार के अनुसार चार दिन पहले दोनों लड़कियां पाटलिपुत्रा के एक मॉल में मिली और वहां से दोनों गायब हो गई। इसके बाद ही तनिष्क के परिवार वालों ने किडनैपिंग का मामला दर्ज कराया। इसके बाद से पुलिस टीम केस की पड़ताल कर रही थी, इन्हें खोजने में लगी थी। भागने के बाद दोनों दिल्ली चली गई थी, मगर गुरुवार को अचानक से दोनों पटना आई। फिर शाम के वक्त महिला थाना पहुंची, वहां एक दूसरे से शादी करने की बात करने लगी। हालांकि महिला थाना से दोनों को मदद नहीं मिली। दोनों इसके बाद गुहार लगाने के लिए एसएसपी मानवजीत सिंह ढिल्लों से मिलने की कवायद में जुट गई। महिला थाना से मिली तनिष्क की बेहद घबराई हुई थी। महिला थाना का कहना है कि तनिष्क काफ़ी घबराई हुई थी क्योंकि उसका कहना था कि मेरे घर वालों ने जो एक और लड़की है उसके ऊपर ये आरोप लगाया है कि वो उसे किडनैप की है, लेकिन वो अपनी मर्ज़ी से भागी है, अपनी मर्ज़ी से वो दोनों साथ रहना चाहती हैं और इसीलिए हम लोग काफ़ी डरे हुए हैं। बता दें कि वो बताती है कि चाचा विशाल शर्मा और मामा अंबर कश्यप ने केस किया है। इसका आरोप है कि श्रेया घोष ने मुझे किडनैप किया है, जबकि ऐसा नहीं है। हम मर्ज़ी से आए हैं। चाचा और मामा की तरफ से हमें लगातार धमकी दी जा रही है कि अगर हम मिल जान से मार देंगे।
गए।
वहीं उनका मोबाइल फ़ोन भी छीन लिया गया है। घर से बाहर निकलने पर पाबंदी लगा दी गई थी। एक दिन आ, परिवार के लोग मूवी देखने जा रहे थे, तब हम अपनी मर्जी से एक स्टाफ के मोबाइल से श्रेया को कॉल किए, उसे मॉल बुलाया और वह मुझे ज़बरदस्ती लेकर नहीं गई थी। मुझे श्रेया के साथ जाना ही था, चाहे कुछ भी हो जाए मुझे श्रेया के साथ ही रहना है और अगर घर गए तो परिवार वाले लोग मुझे और आ, मेरे परिवार को भी मार देंगे। यानी कि सीधे तौर पर उन दोनों लड़कियों को डर है कि अगर वो अपने घर जाती है तो उनके परिवार वाले उनको स्वीकार नहीं करेंगे और उसे जान से मारने की भी धमकी दे रहे हैं। तो ये सवाल एक बार फिर से खड़ा होता है कि क्या सरकार ने समलैंगिक रिश्तों को एक दर्जा ज़रूर दिया है? उन्होंने ये ज़रूर कहा है कि समाज में उन लोगों की भी उतनी ही इज्जत होनी चाहिए जितनी आम लोगों की होती है, लेकिन क्या हमारा समाज इसे स्वीकार कर रहा है? ये एक बड़ा सवाल खड़ा होता है और उसका जीता जागता उदाहरण राजधानी के पटना में देखने को मिला, जब दो लड़कियां एक दूसरे से प्यार करती हैं, शादी करना चाहती हैं, लेकिन उनके परिवार वाले बीच में आते हुए नजर आ रहे हैं और उन्हें धमकी देते हुए नजर आ रहे हैं कि शादी कर लोगी तो तुम्हें जान से मार देंगे। और इसे ही लेकर के वो लगातार थाने का चक्कर लगा रही है। हालांकि अब क्या कुछ कार्रवाई होती है, इस पर क्या कुछ निर्णय लिया जाता है, वो तो आने वाला वक्त बताएगा। और भी ऐसी खबरों के लिए आप kashish news के साथ बने रहिए। धन्यवाद।